आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के नवनियुक्त मुख्य न्यायाधीश न्यायाधिपति हेमंत गुप्ता कल शपथ ग्रहण करेंगे। राजभवन में आयोजित समारोह में राज्यपाल ओम प्रकाश कोहली उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएँगे। इससे पूर्व जस्टिस गुप्ता पटना उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। शपथ ग्रहण समारोह दोपहर बारह बजे से आयोजित किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि जस्टिस गुप्ता की नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति भवन से 10 मार्च को अधिकृत घोषणा की गई थी। प्रश्न पत्र लीक होने से निरस्त हुई कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षाएँ अब तीन अप्रैल से प्रारंभ होंगी। पिछले दिनों सतना के अमरपाटन में पर्चा लीक होने की घटना की पुष्टि होने के बाद इन परीक्षाओं को निरस्त किया गया था। कक्षा नौवीं की परीक्षा तीन अप्रैल से प्रारंभ होकर सत्रह अप्रैल तक चलेगी। वहीं ग्यारहवीं की परीक्षा बाईस अप्रैल तक होगी। दोनों कक्षाओं का परीक्षा परिणाम तीस अप्रैल को आएगा। परीक्षा के समय में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। माध्यमिक शिक्षा मंडल ने इस बार परीक्षा की गोपनीयता बनाए रखने के लिए कई महत्वपूर्ण निर्देश दिए हैं। इनमें परीक्षा केंद्र पर समुचित व्यवस्था करने को भी कहा गया है। परीक्षाओं की तिथि की घोषणा होने के साथ ही विद्यार्थियों ने फिर से इनकी तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। उधर मुरैना में जिला प्रशासन ने बोर्ड परीक्षाओं में नकल रोकने के उद्देश्य से सभी इक्यासी परीक्षा केंद्रों के केंद्र अधीक्षकों को बदल दिया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रीवा ज़िले के सिरमौर में कबड्डी खेल के लिए इंडोर स्टेडियम के निर्माण की घोषणा की है। कल ग्राम अतरेला में मुख्यमंत्री स्वच्छता सम्मान समारोह और विधायक कबड्डी प्रतियोगिता के मौके पर आयोजित कार्यक्रम में श्री चौहान ने कहा कि ग्रामीण खेल प्रतिभाओं को निखारने के लिए बेहतर कोच और संसाधन उपलब्ध कराने के प्रयास किए जाएँगे। उन्होंने गाँव और शहर को स्वच्छ बनाने के लिए लोगों से आगे आने की भी अपील की। इस दौरान रीवा, सिरमौर, गंगेव और नई गढ़ी जनपद पंचायतों को खुले में शौच मुक्त घोषित किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगामी 26 मार्च को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में विभिन्न विषयों पर और मुद्दों पर विचार रखेंगे। मन की बात कार्यक्रम की ये तीसवीं कड़ी रहेगी। श्री मोदी ने ट्विटर पर लोगों से आग्रह किया है कि वे नरेंद्र मोदी ऐप पर अपने विचार और सुझाव रखें तथा बताएँ कि वे नए भारत की दिशा में कैसे अपना योगदान दे रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि उनके विचार इसी महीने मन की बात कार्यक्रम में शामिल किए जा सकते हैं। भोपाल के गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र केरवा में सफ़ेद पीठ वाले एक गिद्ध के चूजे का जन्म हुआ है। विलुप्त होने की कगार पर पहुँच चुके इस गिद्ध के संरक्षण की दिशा में किए जा रहे प्रयासों में इसे एक बड़ी उपलब्धि के तौर पर देखा जा रहा है। केंद्र प्रभारी ने बताया है कि जल्द ही एक और गिद्ध के बच्चे का जन्म होगा। यहाँ गिद्धों को हरियाणा के पिंजौर से और राज्य के तामिया से लाया गया था।
प्रदेश के कुछ हिस्सों में आज रंगपंचमी का त्यौहार हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर फाग यात्राएँ और रंगों से सराबोर गेर निकाली जा रही हैं। दरअसल पश्चिमी मध्य प्रदेश में इस त्यौहार का विशेष महत्व हुआ करता है। बड़वानी, खंडवा, उज्जैन और धार सहित मालवा और निमाड़ अंचल के विभिन्न हिस्सों में रंगों का ये त्यौहार होली के पाँचवें दिन मनाया जाता है। इंदौर से मिले समाचार के मुताबिक यहाँ आज जगह जगह रंग गुलाल के साथ साथ लोग फाग यात्राओं में शामिल हो रहे हैं। राजधानी भोपाल में भी रंग पंचमी के अवसर पर जुलूस निकाले गए। इस दौरान प्रशासन द्वारा सुरक्षा के पुख्ता इंतज़ाम किए गए हैं। धार में हिंदू जागरण मंच द्वारा परंपरागत राधा कृष्ण फाग यात्रा निकाली गई। आगरमालवा के साथ ही ज़िले के नलखेड़ा, सुसनेर और बड़ौद सहित कई अन्य स्थानों पर भी फाग यात्राएँ निकाली जा रही हैं। इनमें रंग गुलाल से सराबोर युवाओं और बच्चों की टोलियाँ शामिल हुआ करती हैं। खंडवा और उज्जैन में भी रंगोत्सव पर विविध कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। झाबुआ में आईआईटी कर चुके युवाओं के लिए तीन दिवसीय उद्यमिता कार्यक्रम 20 मार्च से शुरू किया जाएगा। इस दौरान कुशल युवाओं को स्वयं का व्यवसाय करने के प्रति प्रेरित किया जाएगा। आगरमालवा में महिला पर्यवेक्षक भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा के लिए सभी प्रतिभागियों ने आज ऑनलाइन मॉक टेस्ट दिया। मुरैना में चंबल नदी से अवैध रूप से रेत खनन कर रहे एक ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ा गया है। पुलिस ने इस मामले में दो आरोपियों को भी गिरफ़्तार किया है। शिवपुरी के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल भदैया कुंड में निर्झर महोत्सव का आयोजन 29 मार्च से प्रारंभ होगा। गुना ज़िले में सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लिए भेजा गया गेहूँ जाँच में घटिया स्तर पर पाया गया है। ये गेहूँ जबलपुर से आया था। और प्रदेश में उत्कृष्ट विद्यालयों में प्रवेश के लिए 20 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।